तो आज बात कर रहे हैं आईबीपीएस के एग्ज़ाम के बारे में, या अ, हम कहें कि गवर्नमेंट बैंक्स के अंदर अगर आपको स्पेशली जाना है तब आपको क्या करना होगा और उसकी पूरी एक प्रोसीजर क्या होती है, एग्जामिनेशन कैसे ली जाती है, उसके राउंड्स कितने होते हैं, अ, उसकी अ, जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है वो आपको कहाँ पर मिल सकती है और कौन से बैंक्स के लिए ये एग्जामिनेशन जो है वो वैलिड रहती है। तो वो एग्जामिनेशन जो है वो बैंकिंग एंट्रेंस एग्जामिनेशन है जो कि आईबीपीएस की तरफ से अ, यहाँ पर कंडक्ट की जाती है। आईबीपीएस का फुल फॉर्म है institute of banking and personnel selection. तो ये एक जो संस्था है इनकी तरफ से ये एग्जामिनेशन जो है वो कंडक्ट की जाती है। तो इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot I B P S dot in, तो नई एग्जामिनेशंस कोई आ रही है तो इस वेबसाइट के ऊपर आपको उसका अपडेट या नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अब ये एग्जामिनेशन जो है वो स्पेशली गवर्नमेंट बैंक के लिए कंडक्ट करवाई जाती है आईबीपीएस की तरफ से। लेकिन एक बात का खास ध्यान रहे कि अगर आपको एसबीआई और आईडीबीआई ये दो बैंक्स में जाना है तब ये आईबीपीएस की एग्जामिनेशन जो है वो वैलिड नहीं रहती है, क्योंकि एसबीआई और आईडीबीआई ये दो बैंक्स ऐसे हैं जो कि अपनी टेस्ट खुद डिज़ाइन करते हैं और इंटरव्यू भी अपने खुद से लेते हैं और उसके बाद ही उनका सिलेक्शन होता है। बाकी के जो सेंट्रल गवर्नमेंट के बैंक्स हैं या स्टेट गवर्नमेंट के बैंक्स हैं उनके अंदर आप आईबीपीएस के एग्ज़ाम के थ्रू जो है वो अप्लाई कर सकते हैं या एंट्री आपको मिल सकती है। लेकिन देखिए ये एग्जामिनेशन जो है वो आसान नहीं होती है, ये एग्जामिनेशन काफ़ी टफ होती है। इसमें आपकी रिटर्न एग्ज़ाम भी होती है और आपकी जो है वो पर्सनल इंटरव्यू भी ली जाती है। और यहाँ पर कई सारे पोस्ट हैं जिनके लिए आप एग्जामिनेशंस दे सकते हैं, जैसे कि प्रोबेशनरी ऑफिसर्स हैं, क्लर्क हैं या स्पेशलिस्ट ऑफिसर हैं। तो जैसे जैसे आपका क्वालिफिकेशन है वैसे वैसे उस पोस्ट के लिए आप अलग-अलग एग्जामिनेशंस दे सकते हैं। तो अभी इस एग्जामिनेशन के लिए जो है, ये जो आईबीपीएस की एग्जामिनेशन है, जैसा कि मैंने पहले कहा कि इसके अंदर रिटर्न एग्जाम भी होती है और इंटरव्यू भी होता है, लेकिन इसमें भी अभी सब टाइप्स हैं। रिटर्न एग्जाम में भी पहले प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन होती है, उसके बाद फाइनल एग्जामिनेशन होती है और उसके बाद इंटरव्यू होता है। तो अगर आप primary examination, preliminary examination pass करते हैं तब आपको मेन या फाइनल एग्जामिनेशन के लिए अपीयर होने का मौका मिलता है। अगर आप उसमें भी पास होते हैं तब आप इंटरव्यू में जाते हैं, अगर इंटरव्यू में पास होते हैं तब आपका सिलेक्शन होता है। तो ये एक पूरी प्रोसीजर होती है जिससे कि आपको गुजरना होता है। eligibility criteria की मैं बात करूँ तो ये एक बहुत अच्छी बात है कि आईबीपीएस के एग्जामिनेशन के लिए कई पोस्ट के लिए एग्जामिनेशंस ली जाती हैं जिनके लिए आपको किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएट अगर आप हैं तब भी यहाँ पर अप्लाई करने का मौका मिलता है। हाँ, कुछ बैंक्स ऐसे हैं जो कि प्रॉबेबली ये एक कंडीशन रख सकते हैं कि ग्रेजुएशन आपका किसी भी स्ट्रीम से है कोई बात नहीं, लेकिन कम से कम आपके 60% मार्क्स आने चाहिए। अब ये हर एक बैंक ये कंडीशन रखेगा ही ऐसा ज़रूरी नहीं है, लेकिन कई सारे ऐसे बैंक्स हैं जो कि इस तरीके की कंडीशंस रख सकते हैं। अभी ये एग्जामिनेशन अगर आपको देनी है तो कुछ की स्किल्स हैं जो कि आपके अंदर होने चाहिए। इसमें आता है मैथ्स, रीजनिंग स्किल्स, इंग्लिश और साथ ही साथ कंप्यूटर के बेसिक्स। तो ये चार स्किल्स जो हैं वो आपके अंदर होने चाहिए, क्योंकि इसी के ऊपर बेस्ड ये सारी एग्जामिनेशन होती है। तो जो प्रीलिम एग्जामिनेशन होती है वो पूरे 100 मार्क्स की होती है और उसके अंदर आपको एक घंटे का समय मिलता है, जिसमें तीन आपके पेपर होते हैं। पहला पेपर आपका होता है रीजनिंग का, जो कि 35 मार्क का होता है। दूसरा पेपर होता है इंग्लिश का, जो कि 30 मार्क का होता है, और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड ये 35 मार्क का होता है। तो यहाँ पर रीजनिंग एंड क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 35-35 मार्क की मिला करके हो गए 70 मार्क, और बचे हुए 30 मार्क का इंग्लिश का पेपर लिया जाता है, और ये ऐसे टोटल 100 मार्क्स हो जाते हैं। और इन्हें सॉल्व करने के लिए आपको एक घंटे का समय जो है वो दिया जाता है। अब अगर आप इस एग्जाम क्लियर करते हैं, इस एग्जामिनेशन को, तो अब आप, अ, मेन एग्जामिनेशन में जाते हैं, जहाँ पर आपके पेपर्स भी ज़्यादा होते हैं। इसके अंदर आपका रीजनिंग का पेपर होगा, जनरल अवेयरनेस का पेपर होगा, इंग्लिश या हिंदी लैंग्वेज का पेपर होगा, quantitative aptitude and numerical ability इसके ऊपर पेपर होगा, कंप्यूटर नॉलेज का पेपर होगा और प्रोफेशनल नॉलेज का भी पेपर होगा। और ये सारे पेपर मिला करके 200 मार्क की ये एग्जामिनेशन होगी, जिसे सॉल्व करने के लिए आपको 2 से 2.5 घंटे का समय दिया जाएगा। अगर आप इंटरव्यू को क्रैक करते हैं तब आप आगे चल करके जो है वो इन, अ, बैंक्स के अंदर नौकरी पा सकते हैं। तो ये एक पूरी प्रोसीजर है जो कि आपको, अ, पूरी तरीके से फॉलो करनी पड़ती है, उन्हें उन एग्जामिनेशंस को, अ, यहाँ पर क्रैक करना पड़ता है और उसके बाद ही आप, अ, किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट के बैंक में या स्टेट गवर्नमेंट के बैंक में नौकरी पा सकते हैं। तो बस आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर इस वीडियो से आपकी थोड़ी सी भी हेल्प होती है ना, तो थोड़ी सी हेल्प मेरी भी कर दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।